हेलो एवरीवन, I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, अपना ख्याल प्रॉपर रख रहे होंगे और मिड टर्म एग्जाम की तैयारी पूरे जोरों शोरों से कर रहे होंगे, क्योंकि अगस्त के एंड में और सितंबर के स्टार्टिंग में आपका मिड टर्म एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा। तो मैंने सोचा कि आप लोगों के लिए बता दिया जाए। वैसे मैंने सारे चैप्टर्स मिड टर्म के हिसाब से मैंने लगभग आठ चैप्टर करा दिए हैं, ठीक है। Set, relation and function, trigonometric function, complex number, linear inequalities, permutation combination, binomial theorem और आपका लास्ट में ये सीक्वेंस एंड सीरीज, मैंने सब कुछ करा दिया है पूरा कॉन्सेप्ट। लेकिन फिर भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट देख लेते हैं क्या क्या आपके एग्जाम में देखने को मिल सकता है, वो आपको किसी कीमत पे स्किप नहीं करना है। अगर हम बात करें सेट, चैप्टर इंपॉर्टेंट है क्योंकि रिलेशन एंड फंक्शन इसी पे डिपेंड करता है। इसमें आपको सेट एंड their representation पहला टॉपिक आपको इसे देखने को क्वेश्चन मिल सकता है। दूसरा टाइप्स ऑफ सेट, आप ऐसे मत पढ़ो एम्प्टी सेट, फाइनाइट सेट, आप पढ़ो टाइप्स ऑफ सेट, आपको बस उसके बारे में एक नॉलेज होना चाहिए। क्लियर? अब क्योंकि उस पर डायरेक्ट क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा आपको, बस नॉलेज होना चाहिए। तीसरा वेरी इंपॉर्टेंट सबसेट्स। उसके बाद क्या आपको पढ़ना है इंटरवल। क्या क्या हो गया हमारे पास, set and their representation, set builder form या फिर रोस्टर फॉर्म उसमें आता है, टाइप्स ऑफ सेट। तीसरा हमारे पास सबसेट और चौथा इंटरवल। उसके बाद यूनिवर्सल सेट के बारे में नॉलेज होना चाहिए क्योंकि वो यूज होगा। यूनिवर्सल सेट और वेन डायग्राम कहाँ यूज होगा, आपके very important topic union, intersection, difference of sets में आपको यूनियन देखने को मिलेगा। क्लियर? कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट, वैसे यूनियन सॉरी यूनिवर्सल सेट जो है यूनियन, इंटरसेक्शन और डिफरेंस में तो नहीं दिखेगा, लेकिन कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट में जरूर दिखेगा क्योंकि उसी पे ही बनता है। कॉम्प्लीमेंट सेट जो है आपका उसमें यूनिवर्सल सेट आएगा ही आएगा। तो ये आपका रहा इंपॉर्टेंट चैप्टर। और साथ में क्या, प्रॉपर्टीज is very important, किसी भी कीमत पे आपको इसको स्किप नहीं करना है। और इंटरवल के बारे में पूरा कंप्लीट नॉलेज होना चाहिए, क्लोज ओपन या open close, close open, interval होता क्या है। नेक्स्ट चैप्टर जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, रिलेशन एंड फंक्शन। आप बहुत बार ऐसा होता है कि ट्वेल्थ में बच्चे आते ही डिमोटिवेट हो जाते हैं मैथ्स को देखते ही, इसलिए क्योंकि उन्होंने इलेवन के कुछ चैप्टर अच्छे से पढ़े ही नहीं है। तो ये गलती आप मत कीजिएगा, रिलेशन एंड फंक्शन को अच्छे से पढ़िए। और जब एग्जाम देने जा रहे हैं मिड टर्म का तो ये टॉपिक जरूर से बार बार रिवीजन कीजिएगा, जैसे कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ सेट, ठीक है। उसके बाद रिलेशन, रिलेशन का डोमेन, फिर रेंज, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और कोडोमेन। उसके बाद आता है फंक्शन, फंक्शन क्या है, फिर फंक्शन का डोमेन, कोडोमेन और रेंज। क्लियर? उसके बाद आता है आपका लास्ट में टाइप्स ऑफ फंक्शन और उसके ग्राफ। बस आपको रिलेशन एंड फंक्शन में ये अच्छे से कवर करना है क्योंकि आपको अपने एग्जाम में जरूर दिखेगा कि कोई रिलेशन गिवन है या फंक्शन गिवन है तो पूछ देगा डोमेन बताओ, कोडोमेन बताओ, रेंज बताओ, ये आपको देखने को मिल जाएगा। क्लियर? अब आते हैं नेक्स्ट ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको हर चैप्टर में इसका एक रूप दिख जाएगा, डायरेक्ट इनडायरेक्ट तरीके से, हर चैप्टर में, हर चैप्टर में दिखेगा।
तो आपको सबसे पहले इसमें याद रखना है क्या, measuring of angle radians and degree में, रेडियन से डिग्री, डिग्री से रेडियन। उसके बाद यूनिट सर्कल को ऐसे पढ़ना है जैसे मैंने पढ़ाया हुआ है, ताकि आपको एंगल ना ऐसे इमेजिन हो। तो एंगल जो मैं, मतलब कि ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के जो हम एंगल पे जो वैल्यू निकालते हैं, आप यूनिट सर्कल से आराम से निकाल सकते हो। उसके बाद, अ, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का डोमेन और रेंज और उसके ग्राफ इंपॉर्टेंट है, अभी के लिए भी नहीं, क्लास ट्वेल्थ के लिए भी। और साथ में फॉर्मूले बेस्ड क्वेश्चन जितने भी हैं आते ही आते हैं, आपको एक क्वेश्चन दिखेगा ही दिखेगा जितने भी फॉर्मूले मैंने सारे फॉर्मूले अपने लाइव क्लास में कर रखे हैं, आप देख सकते हो। पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है अनु मैम की class 11th की चैप्टर वाइज। कॉम्प्लेक्स नंबर में आपको ज्यादा कुछ देखने को नहीं मिलेगा। पहले algebraic properties of complex number, जिसमें आपको, अ, क्या कहते हैं ये, अ, कॉन्जुगेट देखने को मिल जाता है, ठीक है। और, अ, जैसे कि अगर मान लो z है, z is equal to A plus I B है, तो आपको ये पूछने को मिले, देखने को मिल जाएगा। फिर उसके बाद क्या आपको ये, अ, convert in A plus I B form, मतलब कि आप इसको जनरल फॉर्म में कन्वर्ट कीजिए कॉम्प्लेक्स नंबर के जो ओरिजिनल फॉर्म है उसमें। तो इसमें ज़्यादा कुछ, बहुत ईजी चैप्टर है, आप इसको एक से डेढ़ घंटे में आराम से कर सकते हो, अगर आप मेरे वीडियो देखे कर रहे हो तो आराम से कर सकते हो। उसके बाद लीनियर लीनियर इनइक्वलिटी, ये चैप्टर इतना ईजी है कि आप आधे घंटे में इसके क्वेश्चन और कॉन्सेप्ट दोनों कर सकते हो। लेकिन इसमें से पूछता दो टाइप के क्वेश्चन है और दोनों में से कोई एक ही पूछेगा। पहला कि डायरेक्ट आपको एक इक्वेशन दे देगा, उसको सॉल्व करने के लिए इनइक्वलिटी दे देगा और आपको उसको सॉल्व करने के लिए दे देगा, तो आपको जो मेथड बताया गया उस मेथड से आप सॉल्व कर सकते हो। दूसरा, सॉल्व किए हुए नंबर को जो आपको वैल्यू आ रही है एक्स की, लेस देन या ग्रेटर देन, बस उसको नंबर लाइन पे दिखाने के लिए बोल देगा। ये दो टाइप्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं बस। Permutation combination is very important, क्यों? क्योंकि इसका आपको दिखेगा प्रोबेबिलिटी में बहुत ज्यादा यूज। तो पहला जो आपको दिखेगा यहाँ पे क्या, the fundamental principle of counting, जिसमें एक मल्टीप्लीकेशन आता है, एक मल्टीप्लीकेशन आता है एंड एक एडिशन का आता है, ठीक है। उसके बाद फैक्टोरियल, फैक्टोरियल बच्चा सिर्फ इसी के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, फैक्टोरियल आपका इंपॉर्टेंट है बाइनोमियल थियरम के लिए। उसके बाद आता है क्या, permutation and combination important, permutation and combination important, ठीक है। डेरिवेशन ऑफ फॉर्मूले, NPR, NCR, their connection, simple applications. आपको परमुटेशन पढ़ रहे हो तो आपको ऑलरेडी वहां पे फॉर्मूला बताया जाएगा, कॉम्बिनेशन पढ़ रहे हो मतलब आपको ऑलरेडी वहां पे सारे फॉर्मूले बताए जा रहे हैं, और वो सारे फॉर्मूले जो है ना NCR, NC one, NCN, NC zero का फॉर्मूला जो डायरेक्ट होता है उसको याद रखिए, भूलिए मत, क्लियर। चलो ये तीन बाइनोमियल थियरम, आपको इसके लिए परमुटेशन, कॉम्बिनेशन, कॉम्बिनेशन और नोट, अ, फैक्टोरियल का नॉलेज अच्छे से होना चाहिए। क्या इसमें सिर्फ चार फॉर्मूले होते हैं, मैं इतना कुछ नहीं बोलूंगी, ठीक है। इसमें सिर्फ चार फॉर्मूला, फॉर्मूले होते हैं, जैसे ए प्लस बी के power n, a minus B to the power n, one plus x to the power n और one minus x to the power n. और जिसमें बाप फॉर्मूला होता है ना बच्चा, इसकी जो वैल्यू है आप वो देख लीजिएगा, इसमें जो मेन बाप फॉर्मूला होता है वो ये है।
अगर आपको ये याद है ना फॉर्मूला तो आप ये तीनों निकाल लोगे आराम से। क्यों? ए की वैल्यू ए और बी की वैल्यू माइनस बी रख के, ए की वैल्यू वन और बी की वैल्यू एक्स रख के, तो ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। बस आपको ये चार फॉर्मूले पढ़ना है, फिर आप तो फिर बल्ले बल्ले कर लोगे बस। और उसमें से भी आपके पास अगर ये पहला फॉर्मूला ही है तो आप तब भी बहुत इजीली कर सकते हो। बस बाइनोमियल थ्योरम में जो लिखा हुआ लैंग्वेज उसको हटा दो। नेक्स्ट सीक्वेंस एंड सीरीज अभी अभी खत्म किया है हम सभी ने, और उसके लिए अपने आप को एक क्लैपिंग करते हैं हम लोग। अभी अभी हमारा ये चैप्टर खत्म हुआ है। सीक्वेंस एंड सीरीज में बस आपको ये पढ़ना है, सीक्वेंस एंड सीरीज में क्वेश्चन कैसे बनते हैं, बस एक ये। और अरिथमेटिक मीन मालूम होना चाहिए, जीपी पढ़ना है आपको, क्लियर। फिर उसके बाद क्या, सम ऑफ एन टर्म्स पढ़ना है आपको जीपी में। उसके बाद क्या, infinite and its term, geometric mean पढ़ना है आपको, ठीक है। ज्योमेट्रिक मीन और the relation between geometric mean और अरिथमेटिक मीन, बस क्या, sequence and series, GP, geometric mean, और जैसे कि sequence and series, GP, GP में एनथ टर्म, फिर एन टर्म का सम, तीसरा टॉपिक हो गया। फिर चौथा टॉपिक ज्योमेट्रिक मीन, पांचवा टॉपिक अरिथमेटिक मीन और ज्योमेट्रिक मीन में क्या रिलेशन है, बस इतना पढ़ लिया। तो अगर देखो हर जगह ना, जैसे कि मार्क्स के हिसाब से पेपर होता है, कहीं कहीं पे अस्सी में अस्सी का ही ले लेंगे, कहीं पे पैंतीस नंबर का लेंगे, पचास नंबर का लेंगे, भी डिपेंड करता है। लेकिन अगर आपने ये टॉपिक्स कवर किए हैं तो ये गारंटेड है कि आप जितने मार्क्स का पेपर आएगा, मान लो अस्सी नंबर का ही आ गया, तो आप अस्सी में से अस्सी इजिली स्कोर कर पाओगे। और अभी टाइम है, पढ़ाई शुरू कर दो, इधर उधर भटकना बंद करो और पढ़ाई शुरू करो, प्लेलिस्ट खोलो और पूरा बैठ के देखना शुरू करो। हमने बहुत अच्छे से वहां पे सारी चीजें कवर की हुई। ऑल द बेस्ट, मिलते हैं, थैंक यू सो मच।